नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज उनचालीस वर्ष के पुरुष के पाम का एनालिसिस करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। इनका सवाल सुनने से पहले मैं एक दो चीज़ें बताना चाहूँगा कि ये हथेली आपको बहुत कुछ सिखाए सिखाएगी। हथेली तो बहुत ही अच्छी है, इसमें तो कोई संदेह नहीं है, लेकिन इस हथेली पे ऐसे योग थे जो आपको मजबूर करते हैं invest करने के लिए और आपकी इन्वेस्टमेंट के बाद आपके पैसे आपके पास रहते ही नहीं। आपने जितने कमाए होते अपने जीवन पे सारे पैसे आपके ख़त्म होते हुए नज़र आते हैं और फिर बाद में पता चलता है कि कष्ट में जीवन बिताना पड़ता है। तो इनके साथ भी कुछ ऐसा ही घटना हुआ था। इनके पास कुछ लिक्विड था, कुछ लिक्विड पैसे थे, मतलब इनके अकाउंट में पड़े हुए थे। इन्होंने कुछ समय कुछ अपने सारे पैसे invest कर लिए एक जगह और फिर पता चला कि इनके जीवन पर उसका कोई बेनिफिट नहीं आया, वो सारे पैसे डूब गए। अभी इनको एक साधारण ज़िंदगी जीना पड़ रहा है। तो इसके रिगार्डिंग भी मैं आपको बताऊंगा कि किस एज में नहीं करनी है, क्या ऐसे योग रहे जो नहीं करनी है। इनका क्वेश्चन भी इसी में है कि जो पहले मैंने सम्मान कमाया या फिर धन कमाया, दौलत कमाया, वो फिर से क्या मेरे पास आ जाएगा? अभी स्थितियाँ कुछ ख़राब चल रही हैं, कुछ नहीं बहुत ख़राब चल रही हैं। तो मैंने इनको एक पर्टिकुलर एज बताया था कि थर्टी फाइव, थर्टी सिक्स में कुछ प्रॉब्लम्स आई होंगी और उसके बाद से कंटिन्यू तीन चार वर्ष की प्रॉब्लम थी। तो वो चीज़ें भी मैं दिखाऊंगा और बताऊंगा। ये इनका मेन प्रश्न है। तो पहले तो मैं उस चीज़ को दिखाता हूँ और समझाता हूँ। देखिए, जब आपका राहु लाइन आपके हथेली पे रहता है ना और भाग्य रेखा में डिस्टर्बेंस, तब क्या होता है कि व्यक्ति जितने पैसे invest करता है उसका रिटर्निंग उनको कुछ नहीं मिलता। अगर आपने ख़राब समय में पैसे invest कर दिया ना तो वो फिर आपको आएगा नहीं। जैसे आपने सड़े हुए चीज़ पे कोई मान लो कोई सड़ा हुआ फल खरीद लिया तो क्या उससे आप कर पाओगे? ना खा पाओगे ना उसको आप किसी को दे पाओगे। तो वही बात है। और कोई बोलेगा गुरुजी मेरे हथेली पर भी तो राहु लाइन था लेकिन मेरे जीवन पे कहाँ कुछ दिक्कत आया। तो मैं एक चीज़ बताता हूँ कि आपको कमाना सौ रुपये, आप कमा पचास रुपये रहे हो तो पचास रुपये का दिक्कत तो है ही ना आपको। अब आपकी भाग्य ही उतनी बली है कि आपको कुछ कर ही नहीं पाएगा राहु लाइन, नुकसान भी देगा तो आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, तो वो अलग बात है ना। तो सबकी हथेली सब तरह की होती है, लेकिन जनरल केस में यही होता है कि आपकी अगर हथेली पर राहु लाइन का कट हो और भाग्य रेखा डिस्टर्बेंस हो तो उस समय आपको कोई पैसे लगाने की ज़रूरत नहीं होती है। आप उस समय कोई भी invest ना करो जो आपको जिसका धक्का लग सके, या फिर परामर्श लेके करो। तो सबसे पहले तो मैं दिखाता हूँ कि दिक्कत क्या थी। देखो तो ये कंप्लीट इनकी शुरू हो गई थर्टी फोर ईयर्स से। थर्टी फोर से थर्टी एट तक की तो कंप्लीट दिक्कत है। थर्टी फोर से thirty eight years, thirty nine years तक की तो कन्फर्म वाली बात है, दिक्कत है। अब वहीं पर से आप देखिए तो इनके फेट लाइन भी तकरीबन इनके थर्टी सेवन तक तो गड़बड़ ही है। थर्टी ईयर्स ये तकरीबन इनके गड़बड़ थर्टी थ्री इयर्स के थर्टी थ्री थर्टी फोर से ये भी गड़बड़ हो गई थी और थर्टी एट तक तो गड़बड़ है, तकरीबन तीन चार सालों का। कम धूमिल है, कम दिखने वाली फेट लाइन है। तो इसके रिगार्डिंग क्या होता है कि इनको भाग्य का भी साथ नहीं मिला, लेकिन हाँ धूमिल भी तो है तो जीवन बस चल रहा है, वही समझ लो आप। तो इनको भाग्य का भी साथ नहीं मिला, invest किए, इनके सारे पैसे डूब गए। तो इस बारीकी से मैं हस्तरेखा को देखता हूँ और क्यों अपने मन से कोई भी योग निकालूं, क्यों कुछ भी अपने मन से योग निकाल के बता दूँ, समझ पा रहे हैं ना? तो मैं भगवान नहीं हूँ ना कि अपने मन से कोई भी योग बना दूँ, निकाल के बता दूँ। जो चीज़ें सही है उसको स्पष्ट स्पष्ट मतलब स्पष्ट रूप से मैं देखना चाहता हूँ, वही मैं देख के काम करता हूँ, तो वही चीज़ है। तो ये दो इनकी चीज़ें थे जिन जिनको प्रॉब्लम था। आप टेंशन मत लो, आगे आपके जीवन का समय अच्छा है, उस चीज़ वो चीज़ भी मुझे कंफर्म दिख रही है। देखो फोर्टी ईयर्स इनकी प्रोग्रेस लाइन कंटिन्यू बेसिस पर है, एकदम हंड्रेड वन परसेंट, और ये तकरीबन आपकी लाइफ टाइम चल रही है। यहाँ भी देख लो, यहाँ भी देख लो, यहाँ भी चल रही है, यहाँ भी, मतलब इनके बाद इनको फ़ायदा मिलेगा। इसकी पुष्टि ये देखो, इनकी फेट लाइन भी कन्फर्म इनके थर्टी एट से बहुत अच्छी चल रही है, इनको फ़ायदा मिलेगा थर्टी एट थर्टी नाइन से, और एक बड़ी प्रॉपर्टी का योग भी बना रही है। तो आने वाले समय में अगर आप ज़मीन जायदाद में invest करो, पहले इनका भी इनका यही काम था, प्रॉपर्टी डीलिंग का ही काम था, जिसमें इन्होंने पैसे कमाए और गवाए भी इसी में। तो ये आगे भी आपके योग बन रहे हैं जो कि आपको रॉयल्टी प्रदान करेंगी, आपकी भाग्य का साथ मिल रहा है, और जितने पैसे आप कमाए उतना गवाएँ, उतने पैसे आप कमा सकते हो। क्योंकि देखो तो इनके ग्रह घर जो है ना, इनके जो पाम है, उनके सारे ग्रह अच्छी अवस्था में बैठे हैं, सारे ग्रह स्ट्रांग है। बृहस्पति थोड़ा गड़बड़ है, निर्णय लेने में थोड़ी परेशानी आ सकती थी, और, और धोखा का योग तो कन्फर्म था, और इनकी चंद्रमा भी अच्छी है। तो इनके सारे ग्रहों में स्ट्रेंथ है। और सबसे बड़ी बात है स्क्वायरिस पाम है, गुलाबी पाम है, गद्देदार पाम है, छुओगे तो पता चलेगा बहुत गद्देदार है। तो फेज़ ख़राब होता है इन लोगों का, इन लोगों का जीवन ख़राब नहीं होता, समझना मेरी बात को। इन लोगों का फेज़ ख़राब होता है, फेज़ और जीवन ख़राब होने में दोनों में बहुत अंतर है। तो बस इन लोगों का फेज़ ख़राब हो रहा है अभी, आएगा आपका समय, मैं लिख के देता हूँ, हंड्रेड परसेंट आएगा। तो ये इनका प्रश्न था, उस प्रश्न का मैंने इनको उत्तर भी किया कि थर्टी नाइन ईयर से आपके जीवन पे अच्छी खासी उन्नति मुझे दिख रही है। तो थर्टी नाइन फोर्टी ईयर्स के अराउंड मान के चल लो आप। तो अब मैं इनका जो है ना जनरल एनालिसिस करूँगा, वहाँ पर से इन्होंने जो नहीं भी पूछा उसका भी मैं इनको उत्तर कर दूंगा। तो सर्वप्रथम देखा जाएगा इनकी जो थंब है उस चीज़ को। थंब इनका है काफ़ी बली, बहुत स्ट्रांग है, हल्का सा यवा आकृति है, मुसीबत के समय साथ मिल जाएगा। दूसरी इच्छा शक्ति और तर्क शक्ति दोनों प्रबल, और पहले तो अपने आप को ये सेट करेंगे फिर आगे का सोचेंगे। तो इनकी जो डिज़ायर्स की लाइन है वो भी बखूबी है, स्ट्रांग व्यक्तित्व है, लचीला नेचर है पर इनका, इनकी थंब के स्ट्रेंथ को देख के समझ में आ गया कहीं भी ढलने वाले इंसान है, समझदार इंसान है।
फिर देखो समझदारी की लूप भी बहुत ही अच्छी बन रही है, तो इंसान समझदार होता है, इसमें कोई प्रकार की परेशानी नहीं होती, समझदारी रहती है। बट थोड़ा सा ना ये इधर से कुछ दबाव और कुछ लाइंस जो आपको हल्की हल्की दिख रही है ना, हल्की हल्की सी, ये कहीं ना कहीं होगी ये लाइन, अभी ये पूरा क्लियर नहीं दिख रहा बट मुझे लग रहा है ये होगी। तो ये कहीं ना कहीं धोखे को इंडिकेट कराते हैं और ये दबाव भी आपको फूक फूक के कदम रखने की आवश्यकता होती है, अगर ऐसी दबाव भी बनी आपकी हथेली पर तो ये चीज़ें भी ध्यान रखने वाली चीज़ है। फिर देखो इनकी, अब मैं फिंगर पे दिखा दूँ, बहुत सी खड़ी लाइनें हैं, तो इंसान के व्यक्तित्व और नेचर का परिचय करा रही है, किसी के विषय में गलत भावना नहीं। और मूलतः इनके इसमें केस में और होता है कि ये इनके जितने भी ग्रह हैं ना, चाहे आपका जुपिटर हो गया, सैटर्न हो गया, सूर्य, बुध, ये अच्छे फल देने के लिए काबिल है। फिर देखिए इनके दिले पर फिंगर्स, तो बृहस्पति फिंगर हल्की ऊपर जा रही है, हल्की सी, देखो ठीक से देखो तो, तो लीडरशिप क्वालिटी कहीं ना कहीं इंडिकेट करा रही है ये। सन फिंगर भी में हाइट है, अगर किसी केस में ये दोनों चीज़ बड़ा हो जाता है ना तो आप में एक नियंत्रण काफ़ी अच्छी होती है। जुपिटर फिंगर, सन फिंगर बहुत रेयर केस में बड़ा दिखता है, ये बराबर दिखता है, सॉरी इक्वल। इसमें क्या होता है ना कि आपकी नियंत्रण काफ़ी अच्छी होती है, दार्शनिक सोच की प्राप्ति तो होती ही होती है, साथ साथ हिम्मत भी उसी लेवल का होता है, तो आप कोई भी काम को बहुत ईजी वे में कर सकते हो। मैंने बहुत कम केसेस में देखा है कि किसी इंसान की जुपिटर और सैटर्न सन बराबर हो गई, ये मैंने बहुत कम केस में देखा है। फिर देखो इनके सैटर्न, सैटर्न और सन के अटैचमेंट है, ये क्या है ना आपकी कैलकुलेशंस को इंडिकेट करती हैं, जो कि बहुत ही अच्छे अमाउंट में मैं देख पा रहा हूँ। और जीवन को कैलकुलेटिव तरीके से जीना, मेहनत करके काम करना, मेहनत करके रॉयल्टी को प्राप्त करना, इन चीज़ों के प्रेडिक्शंस यहाँ से आ जाते हैं। फिर देखिए बुद्ध फिंगर, ये तकरीबन इनके फर्स्ट बैलेंस तक पहुँच रही है, तो कम्युनिकेशन वाइज काफ़ी अच्छे, कम्युनिकेशन में किसी प्रकार का संदेह नहीं। व्यापारिक दृष्टिकोण से इनके लिए अच्छी मानी जाएगी और व्यापार वाणिज्य में इनको इंटरेस्ट और साथ साथ सफलता मिलने के भी चांसेस यहाँ से दिखाई पड़ते हैं। फिर देखिए इनके जुपिटर, जुपिटर इनका ठीक है, घर से बाहर का वैल्यू मान सम्मान मिलेगा। पारिवारिक दृष्टिकोण से थोड़ी समस्या या अपने क्लोज के मित्र आपको धोखा दे सकते हैं, और इसलिए मैं इनको सजेशन देता हूँ पार्टनरशिप में तो काम मत ही करो और बिना वजह किसी पर ट्रस्ट भी मत करो। फिर देखिए इनके हथेली पर ये कुछ गुरु वलय है, जो कि आपकी धार्मिक आस्था की सूचक है, साथ साथ आप परोपकार हो, सेवा भावी नेचर है आपका लोगों के प्रति। फिर देखिए कुछ एक बड़ा सा स्क्वायर बन रहा है, अगर ये कंप्लीट होता है तो आने वाले समय में इसके बहुत ही अच्छे फल देखे गए हैं। आपके बृहस्पति को नेगेटिविटी को तो दूर करेगा ही करेगा, साथ साथ आपको आप जिस कार्य क्षेत्र में हो, जिसका जो काम कर रहे हो, उसको भी अच्छे अमाउंट में बढ़ा पाओगे। फिर देखिए यहाँ से दबाव है तो व्यक्ति मेहनती होता है, मेहनत में किसी प्रकार का संदेह नहीं है। जीवन का लास्ट पीरियड में भी आपकी भाग्य रेखा की उत्तम अवस्था मुझे दिखाई पड़ रही है, जो कि कहीं ना कहीं आपके लास्ट पीरियड में भी आपकी रॉयल्टी या फिर जीवन में स्मूथनेस को इंडिकेट करा रही है। और ये क्लियर तो इनकी जीवन रेखा सही हो गई। फिर देखिए यहाँ पर से उभारे तो व्यक्ति थोड़ा वेट गेन कर सकता है और साथ साथ इनकी जो सबसे बड़ी बात होती है कि ऐसे लोग को इनकी मेहनत का सेवेंटी परसेंट के अराउंड फल मिल जाता है। फिर देखिए इनके तले पर हल्की सी लाइन ऑफ एजुकेशन है तो बेसिक नॉलेज रहेगी। कभी कभी इसमें छोटा लाइन ऑफ एजुकेशन के बाद ना थोड़ा इंसान को समझने में देर होता है, बट चूंकि माइंड रेखा प्रबल है तो दिमाग के तेज होंगे, बट कभी कभार इनको लगता हो कुछ कन्फ्यूजन में हूँ मैं, ये चीज़ें हो सकती हैं। फिर देखिए इनके तले पर इनकी पैतृक संपत्ति का साथ मिलेगा मध्यम स्तरीय, और सीधी एक लाइन है जो कि आपके एक जॉब प्रोफेशन को इंडिकेट कर रही है, एक सोर्स ऑफ इनकम को इंडिकेट कर रही है। जीवन पर कितना बार खराब भी समय आ जाए ना तो आपके एक जॉब नहीं छूटेगा, आपको कमाई वहाँ से होती रहेगी। फिर ये कुछ अर्ध शुक्र वाले नुमा आकृति मुझे दिख रही है हल्की हल्की सी, ये थोड़ा आपके मूड को चेंज करेगा या सामाजिक अवहेलना किसी न किसी प्रकार की दर्शाता है। मूलतः ये पच्चीस से चौंतीस वर्षों के बीच में आती है। फिर एक लाइन जो बन रही है ना, ये आपके प्रॉपर्टी, ज़मीन जायदाद, रियल एस्टेट का काम, प्लॉटिंग, इन चीज़ों से आपको ये फ़ायदा दिखा रही है, ये जो लाइन बनी हुई है। फिर देखिए सनबुड में स्ट्रांग है तो ये कहीं ना कहीं आपकी मेहनत और आपकी नेचर, आपकी समझदारी को इंडिकेट करा रही है। काफ़ी समझदार पर्सन हो आप, चीज़ों को समझदारी के साथ करते हो, ये चीज़ें तो कंफर्म मैं देख पा रहा हूँ। फिर सन भी स्ट्रांग है तो व्यक्ति को नेम फेम चाहिए होता, मिलता भी है। और दो तीन खड़ी लाइनें हैं तो बुद्ध की अगर खड़ी लाइनें आपको प्रतीत हो जाए तो इंसान कहीं से भी पैसा कमा लेता है, कंफर्म वाली बात है। मंगल प्रधानतम अवस्था में है तो एनर्जी यहाँ से सूचक हो रही है, एनर्जी तो हंड्रेड वन परसेंट बहुत अच्छी। चंद्र मंगल अच्छी हो तो फिर जीवन में पैसे के लिए मत सोचो, पैसे तो आते ही आते हैं, आएंगे भी। फेज़ खराब है, वो फेज़ जैसे निकलेगा आपके जीवन में पैसे आएंगे। और इनको पानी से जुड़ा हुआ कार्य, अपार्टमेंट, रियल एस्टेट का काम, ज़मीन से जुड़ा हुआ कार्य, इन चीज़ों के कार्य में इनको काफ़ी अच्छी सफलता इनके तले के माध्यम से मैं देख पा रहा हूँ। तो वो चीज़ें करें आप, आपको बेनिफिट होगा। फिर देखिए केतु माउंट पे आकस्मिक धन लाभ का जो योग है ना, वो हल अभी प्रॉपर पूरा नहीं हुआ, ये पूरा होता है, आपको अच्छा बेनिफिट देगा। और यहाँ पर जीवन रेखा के साथ तो एक बना हुआ है, ये कहीं ना कहीं यहाँ पर से भी है, ये कहीं ना कहीं आपकी आयु में वृद्धि करा रहा है, तो कंफर्म वाली बात है, आयु के रिगार्डिंग सोचने की आवश्यकता नहीं है। Seventy five year plus confirm hundred one percent. फिर देखिए इनके तरीके पर इनकी चंद्रमा स्ट्रांग है तो व्यक्ति नेचर का काफ़ी अच्छा होता है। चंद्रमा अच्छा अच्छा हो तो ऐसे लोग लोगों से जुड़ा हुआ कार्य कर सकते हैं, इनको बेनिफिट मिलता है। फिर देखिए शुक्र, शुक्र प्रधानता में तो जीवन भर सोचो मत, शुक्र अच्छा अच्छा हो तो फिर सोचने की आवश्यकता नहीं है। अच्छे स्तर का लग्जरी लाइफ का सुख मिलता है। फेज़ खराब है, जैसे फेज़ खत्म होगा फिर से आप उतने पैसा कमा लोगे, कंफर्म वाली बात है। और शुक्र की लाइनें बनी हुई हैं तो ये बेसिकली आपकी जो शुक्र के रिगार्डिंग कार्य है, जैसे आप कपड़ों का काम करो, गारमेंट्स का करो, लग्जरी का रिगार्डिंग काम करो, आपको काफ़ी बेनिफिट मिलेगा।
कुछ टेंशन्स की लाइनें भी बनी हुई हैं जो कि रिलेशनशिप, फैमिली टेंशन्स को इंडिकेट करा रही हैं, लेकिन फिर शुक्र इनका प्रधानतम अवस्था में है तो उस लेवल की इनको फैमिली की दिक्कत भी नहीं आनी, ये चीज़ें भी मैं देख पा रहा हूँ कन्फर्म। फिर देखिए इनके दिले पर मंगल, मंगल भी अच्छा है तो फिर यहाँ से ये एनर्जी प्रदान कर रही है बहुत ही ज़्यादा अमाउंट में, तो ऐसे इंसान बहुत एनर्जेटिक रहते हैं, ज़मीन जायदाद के काम में हमेशा इनको सफलता मिलते हुए नजर आती है। अब आप ख़राब समय में पैसे आपने invest कर लिए तो कहीं ना कहीं उसका दुष्प्रभाव तो आपको मिलेगा ना। एस्ट्रोलॉजर या पामिस्ट कब काम आता है, इसी समय में। फिर देखा जीवन रेखा बहुत स्ट्रांग है, तो आयु को लेके मत सोचो। और यही जो फेज था ना आपका उनचालीसवें वर्ष तक, इसके बाद से आपकी अच्छी प्रगति भी मैं देख पा रहा हूँ। तो कंटिन्यू बेसिस पे आपको फोर्टी ईयर से प्रगति मिलने स्टार्ट हो जाएंगी। आपकी फेट लाइन सभी चीज़ दिखा रही हैं, ये तो कन्फर्म वाली ही बात आ रही है। और माइंड रेखा हार्ट लाइन तो बहुत अच्छा है, दिल दिमाग के तो बहुत तेज हो, परिवार से प्यार करने वाले हो। ऐसे लोग अपने परिवार का अच्छा मान सम्मान प्यार करते हैं। और दिमाग और दिल से तो कोई परेशानी नहीं है, इंसान बहुत तेज होता है। समय ख़राब की वजह से इनको परेशानी आई, टेंशन मत लो, आगे अपॉर्चुनिटी आएगी, आप उससे बहुत कमा लोगे। ये चीज़ें मैं देख रहा हूँ। माइंड बहुत स्ट्रांग है आपका। और भाग्य रेखा भी इनकी चंद्र से गई है, तो फिर बस आर्टिस्टिक होते हैं। यहाँ पे थोड़ा गड़बड़ था, थर्टी सेवन ईयर से थर्टी एट ईयर से स्मूथ चल रही है जीवन के लास्ट पीरियड तक। और बड़ी प्रॉपर्टी के इंडिकेशन है, तो प्रॉपर्टी तो आप कंफर्म बेसिस पे बनाओगे, कन्फर्म उसी से आपको फ़ायदा होगा। ये चीज़ें तो मैं देख पा रहा हूँ हंड्रेड वन परसेंट। और बिजनेस में आपको बेनिफिट है, बुध रेखा प्रबल बनी हुई है, ग्रेटर ट्रायंगल भी बना रही है, यहाँ पर हल्का सा मीठा हुआ है, ये जैसे पूर्ण होता है तो ये गजब का फल देगा। आने वाले समय में ये पूर्ण होगा, यहाँ से मैं देख पा रहा हूँ, निश्चिंत रहे। तो ये जैसे पूरा होगा आपको बेहतरीन फल देगा आपके जीवन पर, बेहतरीन, बहुत अच्छी है। बिजनेस में इंटरेस्ट दर्शा रहा है और फ़ायदा भी दर्शा रहा है। स्टार्टिंग फेज आपका थोड़ा तकलीफ देता, बाईस बाईसवें वर्ष से आपने पैसा कमाने शुरू कर दिया होगा, कंटिन्यू बेसिस पे आपने थर्टी थ्री ईयर्स तक तो जरूर पैसे कमाए होंगे। इधर से कुछ प्रॉब्लम हुई वो तो मैंने बता दिया। तो ये था इनके दिल का पूर्णता विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया तो लाइक कर दे, कमेंट कर दे, शेयर कर दे, सब्सक्राइब कर दे। अगर आप पर्सनली मेरे से परामर्श लेना चाहते हैं, हमारा watsap number डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लेके आप संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।